टीर एश्टोनर असलाम उलेकुम लास्ट टॉपिक में हमने पढ़ा था न्यूटन लास्ट के बारे में आज हम उन न्यूटन लास्ट के ऊपर कुछ प्राबलम्स करेंगे प्राबलम नूम्बर वन है अब नुम्रीकल को सोल्फ करने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं डेटा बनाते हैं तर ने वरी वरी इपोर्वेट दिल्स झाए एजरेगप टा है डेटाउर्ड डेटा राइंडर्ड टाृ conservative question a car of moss moss Yoskaya 1000 kg हम is equal to howでも 20 traveling at a speed of 36 km on me is equal to 36 kmиться first of all we are converting all units into a science 36 one kilometer is the 2000 meters divided by 3 604 seconds zero zero cancel zero zero cancel तरफिटी तरफिश्टी जन्सेल नें 10 मीटर पर सेक्ट अगेंड वी वी वें 20 मीटर एंड इस ब्रोट इंट रेस्ट जब बोड़ी मुविंग करते हुए स्टॉप हो जाए तो इसके लिए हम फाइनल लॉस्टी जीरो रखते हैं और यह इसकी आपनेटी इनिशल ब्लॉस् है कि Итак कि भेए यह चुछ तो जेविए हमोड़ ब्लीचिवन रेसिंट ब्लॉस्टी में चुक्या तू ए एस इसे हम बनाएंगे अभी अब देखें यह कैसे हम यूज़ करेंगे डेटा को इंप्रॉप इक्योशन के अंदर प्रॉप्लम को सौर्फ करने के लिए यह हमार पाडिकेशन दिए एक्सकोर मैनस व्याइस सक्ट यास एकसे शनका और यह मल्टीप्लम इस्टराफ आएंगे डिवाइड हो जाएंगे डिवाइड को अपांवेस एडिविए वेली जीडू माइनस व्याइक की वेल्यू टेन इसके उपर स्कॉरइड बैटू मैंटी 40. 0 यहां पर minus 100 divided by 40, 0, 0 में cancel. Now, divide 10 by 4. 2 to the 4, 2 5 to the 10 and minus 2.5 meter per second square. Minus shows it is retarding. Therefore, F is equal to MA. N की वेल्यू 1000 multiplied by minus 2.5 the answer will be minus 2500 अब दूसरा question देखें a force of 12 newton a force of 12 newton gives an acceleration of 4 meter second square. A force हमारे को सबसे पहले data बना है इसकी के force given है हमारे कोस force की वे लिए 12 newton वो एक्सेलरेशन हमें दे रहे है 4 meter per second square. अब आप बदाएं कि भई अगर acceleration 4 meter per 10 meter per second square हो तो उसके अंदर इतना मास होगा है. आप देखें यहाँ पर सबसे पहले आप क्या करेंगे इस data F की वेली 12 divided by 4 एंसर इस इकल दो 3 kg नव फोर सेकंद इस इकल दो M multiplied by A M की वेली 3 multiplied by 4 और आप एंसर इस आप बना लुटन अगर यहां पर आप वेली चेंज कर लें फिर भी इससे आप लूम कर सकते हैं इससे फाइन पार सौलुशन अग क्वेश्टन नम्बर थिरी है अब बदी मूव बदी आप मास 2 kg का मास हमार पास देवें है डेड़ा बनाते जाएं, step by step, is equal to 2 kg, moving with a horizontal surface with an initial velocity of 4 meter per second, इसकी जो initial velocity ये, VEI is equal to 4 meter per second, counts to rest after 2 seconds, after 2 seconds, so इसका time over was given है, 2 seconds, if one wants to keep this body moving on the same surface with a velocity of 4 meter per second, इसकी ये final velocity हमारे पास given, VEI is equal to 4 meter per second, the force required, तो हमें इसका force मालूँ परना है, VEI is equal to what, solution, अब सवाल यहां पर यहां पर यहां पर कौन सा फारूम लगा, अब यहां पर सवाल यहां पर कौन सा इक्वेशन उसकारेंगे, तो हम यहां पर basic force की equation F physical to M में यूज करेंगे, अब देखें, F physical to mass given है, लेकिन acceleration के लिए, बालूँ करने के लिए हमारे पास initial velocity, final loss of time है, तो यहां पर हम फारूम लगा उसकारेंगे, अब देखेंगे, अब देखेंगे, फिसके अब फिसके अदर, F physical to M की वेल्यू के है, 2 kg, from data, Vf की वेल्यू, 4, minus initial velocity, with an initial velocity of 4 meter per second, अब यहां पर यहां पर यह फारूम लगा, F physical to M, हमारे पार जो वेल्यूश्टी है, initial and final loss, यह दोनों same है, it means, इसके लिए वेल्यूश्टी वह same change हो रही है, it means, इसके अंदर, acceleration है वह uniform है, V is equal to M, V upon T, F physical to M के वेल्यू है, 2, velocity की वेल्यू कितनी है, 4, divided by 2, Q2 में Tancel, and F is equal to 4 N, इसका रेंसर है वा 4 N, यह प्रोब्लम्स थे, Newtons related, कलम, next topic, tension और उसके cases, और उसकी duration,